Hello friends, welcome to my channel Homies cooking. तो चलिए आज हम बनाते हैं बहुत ही unique style में हम pyaz ke pakoda. सर्दियों के सीज़न में हमें गर्मा गर्म pyaz ke pakoda खाने में तो मज़ा ही कुछ और होता है। तो चलिए इसका प्रिपरेशन आप स्टार्ट कर लेते हैं। मैं एक pyaz ke pakoda आपको तोड़ कर भी दिखाती हूँ ये कितना अच्छे से पका हुआ है और खाने में भी ये बहुत टेस्टी है। तो चलिए इसका प्रिपरेशन हम स्टार्ट कर लेते हैं। एक बार इस तरीके से अपने घर में ज़रूर pyaz ke pakoda ट्राई करना और मुझे बताना इसका टेस्ट आपको कैसा लगा। मैं आज बहुत सिंपल तरीके से और कुछ सीक्रेट टिप्स के साथ pyaz ke pakoda स्टार्ट करती हूँ। तो चलिए इसका प्रिपरेशन भी स्टार्ट कर लेते हैं। इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पर तीन से चार प्याज ले रही हूँ और कुछ इस तरह से इसे कट कर देंगे अच्छे से और हाथों की मदद से हम इसे इस तरह से क्रश कर देंगे जैसे कि हमारे सारे प्याज खुले खुले हो जाए। अब हमारा सारा प्याज रेडी हो चुका है अच्छे से। अब हम इसमें डालेंगे चॉप्ड किया हुआ लहसुन, चॉप्ड किया हुआ ग्रीन चिली, थोड़ा सा हल्दी, इसका कलर और टेस्ट एनहांस करने के लिए, और स्वाद अनुसार नमक भी डाल देंगे इसमें। एक टेबलस्पून चिली पाउडर, आप अपने अकॉर्डिंगली लेना, आपको जितना तीखा पसंद है। और इसे हम अच्छे से मिला देते हैं। नमक डालने के बाद प्याज पानी छोड़ता है, इसीलिए हम इसे अच्छे से मिलाकर पाँच मिनट के लिए इसे ही रख देते हैं। पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हो हमारा प्याज अच्छे से मस्टर्ड छोड़ चुका है। अब हम इसे चार से पाँच टेबलस्पून बेसन डाल देंगे। और इसे हम अच्छे से मिला देते हैं। पहले आप पानी बिल्कुल मत डालिए। अच्छे से मिलाने के बाद अगर आपको ज़रूरत जितना हो आप उसी हिसाब से इसमें पानी डालिए। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और हाथों की मदद से कुछ इस तरह से इसे मैश कर देंगे। इस पकौड़े में हमें ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है क्योंकि प्याज में बहुत ज़्यादा पानी रहता है। उसी वजह से ही हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालकर इसे अच्छे से मिला देंगे।
अब हम इसमें थोड़ा सा और बेसन ऐड कर देते हैं। अगर आपको ज़रूरत हो तो आप इसमें और बेसन ऐड कीजिए, नहीं तो ऐड मत कीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो ना, please like, share and subscribe करना बिल्कुल मत भूलिए। तब हमारा कढ़ाई में तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें पकौड़े को डाल देते हैं। पहले हम पकौड़े को कुछ बॉल शेप में ही डालेंगे इसमें और उसे हम हाफ फ्राई ही करेंगे। इसे आप हाई फ्लेम पे ही कुक करिए। दो मिनट के बाद हम इसे पलट देते हैं दूसरी तरफ पकने के लिए। हमारे pyaz ke pakoda डबल फ्राई होगा, इसीलिए हम पहले इसे 50% पकाएंगे, उसके बाद और 50% पकाएंगे। अब हमारा पकौड़ा ऑलमोस्ट हो चुका है, 50% फ्राई हो चुका है। इसे अब हम एक प्लेट में निकाल कर रख देते हैं। इसे प्लेट में निकालने के बाद अब हम इसे क्या करेंगे ना, एक कटोरी की मदद से इसके ऊपर कुछ इस तरह से प्रेस कर देंगे। प्रेस करने के बाद आप देख सकते हो किस तरह से दिख रहा है। अब हम इसे सेकेंड फ्राई भी करेंगे। जब आप इस तरह से प्याज को फ्राई करेंगे ना, तब आप गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। पहले हमने हाई फ्लेम पे ही कुक करे थे, अब हम लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसे कुक करेंगे। एक के बाद एक सारे प्याज को हम डाल देंगे pyaz ke pakoda को। आप इस तरीके से अपने घर में ज़रूर pyaz ke pakoda ट्राई करना और मुझे बताना इसका टेस्ट आपको कैसा लगा। बहुत easy और सिंपल रेसिपी है, पर खाने में बहुत मज़ेदार है। दो से तीन मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देते हैं और अब हम इसे पलट देंगे अच्छे से।
अब हमारा pyaz ke pakoda ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। आप इसे गर्मा गर्म ही खाइए तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा होगा। अब हम चलते हैं सर्व करने के लिए। अब हमारा pyaz ke pakoda बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे थोड़ा सा केचप के साथ एंजॉय करिए और मुझे बताना बिल्कुल मत भूलिए इसका टेस्ट आपको कैसा लगा। Thanks for watching my channel.